hello students, यहाँ पे हम आपका class_6th का जो चैप्टर नंबर class_6th का चैप्टर नंबर 8 है डेसिमल जिसका नाम है, उसको यहाँ पे पढ़ा रहे थे। और पिछली वीडियोस में हमने यहाँ पे डेसिमल कवर किया था कि डेसिमल नंबर क्या होता है, डेसिमल नंबर को नंबर लाइन के ऊपर कैसे रिप्रेजेंट करते हैं, और उसके बाद कंपैरिजन किया था कि मतलब दो नंबरों के बीच में डेसिमल नंबरों के बीच में कंपैरिजन किया था कि कौन सा बड़ा होता है आपका, कौन सा छोटा होता है। उसके बाद यहाँ पे आपका यूज ऑफ डेसिमल आता है, हेडिंग है आपकी कि डेसिमल का यूज कहाँ पे किया जाता है। तो सबसे पहले तो मनी के अंदर आपका किया जाता है। मनी को हिंदी में क्या कहते हैं, पैसा कहते हैं यहाँ पे। तो यहाँ पे आपका क्या होता है कि जो 100 पैसा होता है उसके अंदर वो मिलके क्या बनाता है, 1 रुपीज। तो यहाँ पे हम कह सकते हैं कि 1 रुपए के अंदर आपका कितना होता है, 100 पैसा होता है। नेक्स्ट यहाँ पे देखिए, यदि हमें 1 पैसा निकालना रुपीज के अंदर, तो यहाँ पे हमें क्या करना होगा, 1 पैसे के अंदर कितने रुपीज होते हैं, ये आपका होता है 1/100, और इसको यहाँ पे हम डिवाइड करेंगे तो आपका आ जाएगा 0.01 रुपीज। तो 1 पैसे के अंदर यहाँ पे कितना आ जाएगा, ये 0.01 रुपीज। इसी तरह यहाँ पे देखिए 65 पैसे के अंदर कितने रुपीज होते हैं, तो ये आपका क्या करना पड़ेगा, हमको यहाँ पे 65 को डिवाइड करना पड़ेगा 100 से, और जो भी आपका आएगा उतने ही रुपीज आपके यहाँ पे हो जाएंगे। 5 पैसे के अंदर कितने रुपीज होते हैं ये भी आप इससे निकालेंगे, और ये आप किस में निकल के आएंगे, डेसिमल में निकल के आएंगे यहाँ पे। नेक्स्ट बात करते हैं यहाँ पे लेंथ की। लेंथ को क्या कहते हैं, यहाँ पे सिंपल एक लेंथ क्या होता है, एक मेजरमेंट होता है। मेजरमेंट मतलब जिससे आप किसी चीज को माप सकते हैं। जैसे कहते हैं कि बच्चा कोई है, यदि कोई बच्चा है कि उसकी हाइट जो है वो आपकी 2 फीट है, 3 फीट है, 4 फीट है, इस तरह आपके यहाँ पे क्या होती है, लेंथ निकलती है। इस तरह किसी चीज का मेजरमेंट क्या कहलाता है, उसकी लेंथ कहलाती है। अब यहाँ पे क्या होता है देखिए, लेंथ आपकी सिंपल क्या कहते हैं हम, 1 मीटर। 1 मीटर के अंदर कितने सेंटीमीटर होते हैं, ये आपके 100 सेंटीमीटर होते हैं। तो यहाँ पे क्या हो जाएगा, यदि मुझे यहाँ पे 1 सेंटीमीटर निकालना है मीटर के अंदर, तो आपका कितना हो जाएगा, 1/100 मीटर। इसको डिवाइड करेंगे तो इसको क्या लिखा जाएगा, 0.01 मीटर। तो 1 सेंटीमीटर के अंदर आपका 0.01 मीटर होते हैं। ये आपको यहाँ पे क्या करना है, याद रखना है, अदरवाइज इसको आप डायरेक्ट भी निकाल सकते हैं। और यदि हमें यहाँ पे क्या करना है, 56 सेंटीमीटर में बताना है कि आपके कितने मीटर होते हैं, तो 56 को हमें क्या करना पड़ेगा, 100 से डिवाइड करना पड़ेगा, और आपका यहाँ पे आ जाएगा 0.56, ये आपके क्या हो जाएंगे, मीटर हो जाएंगे। तो 56 सेंटीमीटर के अंदर आपके 0.56 मीटर होते हैं।
इस तरह यहाँ पे ये सब कुछ हमें निकालना होता है। उसके बाद नंबर 3 इसमें बात आती है वेट की। अब वेट में आपका क्या होता है, किलोग्राम, 1 kg, kilogram को हम लिखते हैं kg। अब 1 kg के अंदर आपका कितने ग्राम होते हैं, ये आपके 1000 ग्राम होते हैं। और यदि मैं यहाँ से 1 ग्राम का वेट किलोग्राम के अंदर निकालता हूँ तो ये आपका 1/1000 किलोग्राम हो जाएगा। इसी तरह यदि मुझे यहाँ पे 250 ग्राम का वेट निकालना है तो यहाँ पे क्या करना पड़ेगा, 250 को आपको डिवाइड करना पड़ेगा 1000 से, तब आपका यह आ जाएगा 0.250 किलोग्राम। इस तरह ये आपका निकल के आता है। क्वेश्चन में आपको यहाँ पे क्या कहा गया कि इसने आपके 500 ग्राम पोटैटो खरीदे, उसके बाद 25 खरीदा, इस तरह मतलब आपका ये ऑनियन खरीदा। तो यहाँ पे क्या करेंगे, सबको ऐड करा देंगे। सबको ऐड कराने के बाद 2350 ग्राम ये आया आपका। और यदि हमें इसको किलोग्राम के अंदर रखना है, आपका 2350 ग्राम है और इसको हमें किलोग्राम के अंदर कन्वर्ट कराना है तो 2350 को हम क्या करेंगे, 1000 से डिवाइड करा देंगे, तो ये आपका आ जाएगा 2.350 किलोग्राम। तो टोटल जो उन्होंने खरीदा है सामान वो कितना हो जाएगा, 2.350 किलोग्राम। नेक्स्ट ये हम आपको बता चुके कि किसमें कितना ग्राम होता है। उसके बाद बात आ जाती है यहाँ पे exercise 8.4 की। 8.4 में आपका फर्स्ट क्वेश्चन है कि express as rupees using decimal. अब यहाँ पे आपको 5 पैसे की बात करनी है, तो 5 पैसे के लिए हम क्या करेंगे, यहाँ पे 5 को डिवाइड कर देंगे 100 से, तो ये आपका आ जाएगा 0.05 रुपीज। तो this is our answer in decimal. इसी तरह 75 पैसा, तो 75 पैसे को हम क्या करेंगे, 75 को डिवाइड कर देंगे 100 से, तो ये आपका आ जाएगा 0.75 रुपीज। ये आपका हो जाएगा आंसर इन डेसिमल। नेक्स्ट आप यहाँ पे 20 के लिए निकाल सकते हैं। उसके बाद 50 रुपीज, 50 रुपीज तो आपका ये हो जाएगा 0.90 पैसा, तो आपका ये कितना हो जाएगा 90.90 आपका हो जाएगा। या आप इसको इस तरह कर सकते हैं कि 90 पैसे के लिए हम रुपीज में कन्वर्ट कराएंगे इसको, तो 90 को क्या करना पड़ेगा, 100 से डिवाइड करना पड़ेगा, तो ये आपका किसके रुपीज के अंदर निकल के आ जाएगा। तो this is our equal to 0.90, ये आपके इसके इक्वल हो जाएगा। और सिंपल यहाँ पे क्या करेंगे, 0.90 के अंदर हम 50 ऐड करा देंगे, तो ये आपका आ जाएगा 50.90। ये आपका किसमें हो जाएगा, रुपीज में हो जाएगा। तो इस तरह डेसिमल में आपकी सारी कन्वर्ट की जा सकती है।
नेक्स्ट देखिए यहाँ पे मीटर आपको किस में कन्वर्ट कराना है, डेसिमल के अंदर कन्वर्ट कराना है। अब यहाँ पे कितना है आपका 5 सेंटीमीटर है, मतलब 15 सेंटीमीटर है, तो 15 को डिवाइड करेंगे 100 से, तो ये आपका हो जाएगा 0.15 मीटर। तो this is our in decimal. इसी तरह नेक्स्ट आप निकाल सकते हो, यहाँ पे आपका 2 मीटर है और 25 सेंटीमीटर है, तो यहाँ पे सिंपल 2.45 मीटर आपका हो जाएगा ये। या इसको निकालने का नेक्स्ट जो आपका वे होता है, 45 को हम क्या करेंगे, मल्टी डिवाइड कर देंगे 100 से, तो आपका आ जाएगा 0.45 और इस पर ऐड करा देंगे 2 को, तो ऐड कराने पे आपका 2.45 ये हो जाएगा। तो this is our answer. Next देखिए यहाँ पे मिलीमीटर की बात करते हैं, तो मिलीमीटर में भी आप बिल्कुल सेम कंसेप्ट लगता है। उसके बाद किलोग्राम की बात करते हैं, यहाँ पे किलोमीटर की बात करते हैं, तो यहाँ पे आपको याद रखना है कि 1 किलोमीटर में आपके होते हैं 1000 मीटर, ये आपको यहाँ पे याद रखना है, तो इसी से आप इसको कर सकते हैं। नेक्स्ट यहाँ पे क्या है कि आपको एक्सप्रेस करना है किलोग्राम। अब यहाँ पे किलोग्राम में क्या होता है कि 1 किलोग्राम के अंदर आपके कितना होता है 1000 ग्राम, और यहाँ से 1 ग्राम के लिए निकालेंगे तो आपका 1/1000 किलोग्राम हो जाएगा। इसीलिए यहाँ पे देखिए, यहाँ पे यदि आपका 2 ग्राम है तो 2 ग्राम में आपका क्या हो जाएगा, ये 2 को हम डिवाइड करेंगे 1000 से, जो कि आपका आ जाएगा 0.02, ये आपका हो जाएगा, और ये आपको क्या लिखा जाएगा किलोग्राम। तो आंसर is this. उसके बाद नेक्स्ट आपकी एडिंग आती है यहाँ पे, addition of 2 number with decimal. अब यहाँ पे 2 नंबर है आपके पास जो डेसिमल में है, उनका यहाँ पे एडिशन करना है। अब देखो एडिशन करने के लिए सिंपल मैं आपको एक ट्रिक बताता हूँ। यहाँ पे मान लेते हैं ये नंबर है आपके, फर्स्ट नंबर है 0.29, नेक्स्ट नंबर है आपका 0.36। तो यहाँ पे देखो पॉइंट के नीचे पॉइंट लिख दो, 36 यहाँ पे आ जाएगा, 0 यहाँ पे आ जाएगा। ऐड करना है तो 9 और 6 15, 15 का 5 कैरी गया 1, 3 2 5 1 6, पॉइंट के नीचे point 0। This is our answer. Next यहाँ पे देखिए थर्ड में ये आपका 1.54, नेक्स्ट आपका 1.80, तो पॉइंट के नीचे पॉइंट लिखो, उसके बाद यहाँ पे 1 आ जाएगा, उसके बाद 80 ऐड कराओगे इसे 4, ये आपका हो जाएगा यहाँ पे 13 पॉइंट, यहाँ पे कैरी 1 जाएगा, 1 + 1 + 1, तो ये आपका 3 हो जाएगा, तो 3.34। इस तरह यहाँ पे एडिशन कराने का इनका सिस्टम होता है, तो इसको इस तरह आप ऐड करा सकते हो। अब यहाँ पे देखिए क्वेश्चन नंबर 12 में आपका है, यहाँ पे लता ने जो स्पेंड किया वो रुपीज है 9.50, उसने कोई पेन खरीदा है। नेक्स्ट उसने इतना 2.50 की एक पेंसिल लिया है मतलब, तो उसने कितना पैसा खर्च किया। तो यहाँ पे क्या करेंगे, 9.50 में ऐड करा देंगे 2.50 को। ऐड कराने पर आपको कितना हो जाएगा, ये आपका 0 आएगा, 550 कैरी गया 1 10 12 पॉइंट, तो उसने 12 रुपीज़ कितने यहाँ पे 12 रुपीज़ खर्च किए। तो इस तरह यहाँ पे आप आंसर इसका निकाल सकते हैं। उसके बाद सैमसंग ट्रेवल्ड 5 किलोमीटर और 52 मीटर बाय बस, मतलब 5 किलोमीटर और 52 मीटर, तो 5 तो आपका किलोमीटर हो जाएगा और ये आपका 52 मीटर लिख लेंगे। उसके बाद उसने बस से इतना डिस्टेंस कवर किया और कार से उसने किया 2 किलोमीटर एंड 265 मीटर। उसके बाद बची हुई जो डिस्टेंस है उसने पैदल कवर किया, ये आपका 1 किलोमीटर एंड 3 मीटर। तो उसने टोटल कितनी डिस्टेंस कवर की ये आपको यहाँ पे बताना है। अब देखो यहाँ पे क्या है, सिंपल फर्स्ट केस में जब उसने बस से डिस्टेंस कवर किया वो इतना है आपका। इसको निकालने का जो तरीका है यहाँ पे 5 किलोमीटर तो आपका यहाँ पे पूरा है, मतलब ये तो आपका कंप्लीट है। अब यहाँ पे 52 मीटर है, इसको करते हैं चेंज किलोमीटर के अंदर, तो 52 को हमें क्या करना पड़ेगा, डिवाइड करना पड़ेगा 1000 से। तो 1000 से इसको डिवाइड करेंगे तो ये आपका आ जाएगा 0.052 किलोमीटर। ये आपका इतना हो जाएगा, क्योंकि 1 मीटर के अंदर कितना होता है किलोमीटर आपका 1/1000 किलोमीटर होता है। तो यहाँ पे आप क्या करेंगे, इसे 5 के अंदर ऐड करा देंगे 0.052 को। अब यहाँ पे 5 के आगे पॉइंट लगाओ और कितनी भी जीरो बढ़ा लो और ऐड करोगे यहाँ पे, इस तरह आपका ऐड हो जाएगा ये 250.5। तो फर्स्ट आपका ही निकल के आ जाएगा डिस्टेंस जो उसने बस के द्वारा कवर किया है। नेक्स्ट आपका इसी तरह यहाँ पे कितना हो जाएगा 2.265। इसी तरह नेक्स्ट आपका हो जाएगा 1.030। ये आपका हो जाएगा। तीनों को यहाँ पे क्या करना है, आपको सीधा सम कराना है। तो सम कराने के लिए ये वाली प्रॉपर्टी यूज होती है यहाँ पे। सिंपल क्या करेंगे, 5 2 7 हो जाएगा आपका। और ये आप बिल्कुल इजी है, ये आपने क्लास दूसरी तीसरी में पढ़ा है कि इस तरह इसको सम कराते हैं। तो टोटल डिस्टेंस कितनी हो जाएगी इसकी 8.3457, ये आपकी टोटल हो जाएगी। इसी तरह नेक्स्ट एग्जाम्पल है आपका यहाँ पे, ये आपका किलोग्राम की बात है इसमें। अब देखो यहाँ पे याद क्या करना है, 1 किलोमीटर के अंदर आपका 1000 मीटर होते हैं। तो यहाँ से 1 मीटर के अंदर आपके कितने किलोमीटर हो जाएंगे, 1/1000 किलोमीटर हो जाएंगे। इसी तरह यहाँ पे 1 किलोग्राम के अंदर 1000 ग्राम होता है और 1 ग्राम के अंदर कितने किलोग्राम हो जाएंगे आपके, 1/1000 किलोग्राम, ये आपका हो जाएगा। इसी तरह यहाँ पे मीटर और सेंटीमीटर में होता है, ये सब आपको यहाँ पे याद कर लेना है। उसके बाद जैसे हमें यहाँ पे 90 ग्राम के लिए निकालना है, 90 ग्राम को चेंज करना है किलोग्राम के अंदर, तो 90 को किससे डिवाइड करना पड़ेगा, यहाँ पे 1000 से करना पड़ेगा। या आप इसको कह सकते हो इसी तरह इसको याद कर लो, बस यहाँ पे 1000 से करेंगे तो आपका आ जाएगा 0.090। इस तरह ये आपको किस में आ जाएगा, किलोग्राम में। तो इनको क्या होता है यहाँ पे सिंपल ये तो ऐड कराना होता है, टोटल की बात करेंगे तो ऐड कराना होगा। और मतलब इस तरह क्वेश्चन में वहाँ पे क्या होता है, लैंग्वेज में जो क्वेश्चन होता है लैंग्वेज समझनी होती है कि किस तरह आपको करना है। मान लेते हैं कि उस बंदे ने 5 रुपए के, मतलब 5 रुपये 25 पैसे के सेब लिए, एप्पल लिया, और उसके बाद 6 रुपये 2 पैसे, मतलब 6 रुपये 20 पैसे का उसने ऑरेंज लिया, और उसने कितना पैसा खर्च किया, तो दोनों को ऐड कराना होगा यहाँ पे। तो सिंपल यहाँ पे इसको ऐड करा देंगे। तो exercise यहाँ पे आपकी हो जाती है 8.5। देखिए इस exercise के अंदर 8.5 के अंदर क्या है, यहाँ पे मैं इस चैनल के अंदर आपको फ्री ऑफ कॉस्ट पढ़ाता हूँ और प्लस सारी exercise के क्वेश्चन कवर करने की कोशिश करता हूँ। पर जैसे यहाँ पे कुछ ये पार्ट होते हैं, ये सारे पार्ट कवर नहीं हो सकते वीडियो में, क्योंकि वीडियो की जो लेंथ है वो 3 घंटे 4 घंटे की हो जाएगी। इसलिए कुछ क्वेश्चन आप खुद भी ट्राई कर सकते हैं और हमारे कमेंट बॉक्स में भी आप पूछ सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है। और वहाँ पे आपको व्हाट्सअप ग्रुप हमने बना रखा है, उसमें भी आप ज्वाइन हो सकते हैं। टेलीग्राम जहाँ पे भी आप चाहे अपने पेरेंट्स के थ्रू वहाँ पे ज्वाइन हो सकते हैं और वहाँ पे आप हमसे अपनी प्रॉब्लम्स जो है ये पूछ सकते हैं और वहाँ पे आपको आशा करेंगे जल्दी से जल्दी आपकी प्रॉब्लम को सॉल्व किया जाए। तो सिंपल यहाँ पे आपको क्या है, यहाँ पे सम निकालना है। सम निकालने के लिए देखो स्टूडेंट्स यहाँ पे क्या करना है, 0.007 इसको आप लिखेंगे, उसके यहाँ पे 8.5 है तो पॉइंट के नीचे आप पॉइंट लगा दो। इधर आप 5 है तो यहाँ पे 5 लिख दो, उसके बाद इधर 8 है तो यहाँ पे 8 लिख दो। नेक्स्ट है आपका 30.08, तो पॉइंट के नीचे पॉइंट लगा दो, उसके बाद 0 लिखो, यहाँ पे 8 लिखो, इधर आप कितना लिखो 30 लिख दो। अब यहाँ पे आपको क्या करना है, ऐड करना है। जहां जहां पे स्पेस बचा है वहां वहां पे 0 फिल कर दो, इससे आपके इन नंबर पे कोई फर्क नहीं पड़ेगा। उसके बाद ऐड कराना है तो ये आपका 7 हो जाएगा, ये आपका 8 हो जाएगा, ये आपका 5 हो जाएगा। पॉइंट के नीचे हमेशा पॉइंट लिखना, उसके बाद ये आपका 8, ये 3, तो आंसर आपका क्या हो जाएगा 38.587। तो ये इस तरह आपका करेक्ट आंसर निकल के आ जाएगा। बी पार्ट आप खुद से ट्राई कर सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है इसमें। सी पार्ट भी खुद से ट्राई कर सकते हैं। जैसे ये आपका 15 है, मान लेते हैं 15 के अंदर हमें ऐड करना है 13.8, तो 13.8 को इस तरह लिखो। अब 15 के अंदर तो कोई पॉइंट नहीं है, तो यहाँ पे स्टूडेंट्स क्या होता है, यहाँ पे हम पॉइंट लगा के 00 कर दो, कोई इशू नहीं है इसमें, या 10 बना लो तब भी कोई दिक्कत नहीं है। तो यहाँ पे पॉइंट के नीचे पॉइंट और यहाँ पे एक 0 रख देंगे और उसके बाद यहाँ पे 15 कर देंगे और दोनों को ऐड करा देंगे सिंपली। उसके बाद इसको भी इसमें ऐड करा लेंगे। तो ये आपका तरीका होता है।
ऐड कराने का। उसके बाद क्वेश्चन नंबर 2 देखिए, यहाँ पे जो आपका राशिद है वो स्पेंड करता है इतने रुपीस मैथ बुक पर और इतने रुपीस साइंस बुक पर। उसके बाद टोटल उसने कितना खर्चा किया, टोटल खर्चा निकालने के लिए क्या करेंगे, दोनों को ऐड कर देंगे। उसके बाद राधिका जो मदर्स है उसे देती है कितने, 10 रुपये 50 पैसे, फादर देता है 15 रुपये 80 पैसे। उसके बाद उसके पास कितना पैसा है तो उसके लिए क्या कर देंगे, ऐड कर देंगे। उसके बाद यहाँ पे आप देखिए नरेश की बात कर लेते हैं। नरेश चलता है इतना किलोमीटर, फिर चलता है इवनिंग में चलता है और मॉर्निंग में चलता है, दोनों का दिया हुआ है यहाँ पे। अब यहाँ पे 12 किलोमीटर 35 मीटर है, 35 मीटर को किस में चेंज कराएंगे हम, किलोमीटर में चेंज करा लेंगे। सिंपल ये आपका हो जाएगा, ऐड करा देंगे उसको। टोटल इसकी डिस्टेंस निकालनी है तो टोटल इसको ऐड कर देंगे यहाँ पे। नेक्स्ट ये सुनीता वाला क्वेश्चन भी आप कर सकते हैं, रवि वाला क्वेश्चन भी आप यहाँ पे इजीली कर सकते हैं। बस आपको यहाँ पे मुख्य जो चीज़ें हैं वो आपको याद रखनी है। मैं आपको फिर से एक बार रिवाइज करा देता हूँ। 1 किलोमीटर के 1 किलोग्राम के अंदर 1000 ग्राम होते हैं, 1 किलोमीटर के अंदर आपका 1000 मीटर होता है। ये दो चीज़ें याद कर लो, इससे काम बन जाएगा। अब यहाँ पे यदि हमें 1 ग्राम के अंदर देखना है कितने कितने किलोग्राम होगा, तो यहाँ पे क्या करेंगे, 1 को हम क्या करेंगे, सिंपली डिवाइड कर देंगे 1000 से, तो ये आपका किलोग्राम के अंदर निकल के आ जाएगा। अब मान लेते हैं यहाँ पे आपका ये 400 ग्राम है, तो 400 ग्राम को हमें किस में चेंज कराना है, किलोग्राम में। तो यहाँ पे लिखो 400, इसको डिवाइड करो 1000 से, ये आपका आ जाएगा 0.400 किलोग्राम। इस तरह आपका होता है निकालना। अब इसके बाद एक आ गया आपका 0.400 ग्राम किलोग्राम, और इसके बाद 5 किलोग्राम इसके पास पहले से था, तो यहाँ पे 5 लिखो, उसके बाद पॉइंट लगाओ, 3 0 लगाओ, उसके बाद ऐड करा दो, यहाँ पे भी 0 लगा दो, 004.5, तो ये आपका हो जाएगा 1। नेक्स्ट आप इसको भी ऐसे ही निकालोगे, इसको भी ऐसे निकालोगे, उसके बाद टोटल करना है तो इनको ऐड कराना है, तीनों को ऐड करा दोगे तो सिंपल आपका यहाँ पे आंसर निकल के आ जाएगा। मैं फिर से आपको दोहराना चाहता हूँ कि यदि आप वीडियो में आपको कोई भी चीज़ समझ नहीं आ रही तो आप कमेंट बॉक्स में अपने पेरेंट्स के थ्रू लिखवा सकते हैं वहाँ पे कि इसको सर फिर से बताइए, या हम पूरी की पूरी कोशिश करेंगे कि आपकी पूरी हेल्प यहाँ पे की जा सके। नेक्स्ट हम यहाँ पे सब्ट्रैक्शन का पार्ट जो है वो कल कवर कर लेंगे नेक्स्ट वीडियो में, तो नेक्स्ट वीडियो को देखना ना भूले और चैनल को जल्दी से जल्दी सब्सक्राइब कर कर बेल आइकन दबा ले। नीचे लाल कलर का जो बटन दिया हुआ है उसको वहाँ पे प्रेस कर दो, उससे क्या हो जाएगा, चैनल सब्सक्राइब हो जाएगा। यदि मैं कोई वीडियो यहाँ पे डालूंगा तो उसकी अपडेट आपको यहाँ पे मिल जाएगी। तो जो सब्ट्रैक्शन का पार्ट है वो हम नेक्स्ट वीडियो में यहाँ पे कवर करेंगे। तब तक के लिए वीडियो को देखने के लिए धन्यवाद और चैनल में बने रहे। Thank you all.